हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to send automated WhatsApp message on Google form submission. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Google Form सबमिशन पे Automatically सामने वाले पर्सन को डायरेक्टली एक WhatsApp मैसेज भेज सकते हैं। इसका मतलब मान लीजिए आपने Google Form पे एक फॉर्म क्रिएट करके रखा है। अब जब भी कोई पर्सन उस फॉर्म को फिल करेगा तो Automatically सामने वाले पर्सन को जिनने वो फॉर्म फिल किया है उन्हें एक WhatsApp मैसेज चले जाएगा। जी हाँ, और ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट कर रहे हैं Pabbly Connect की मदद से Google Forms और WhatsApp को कनेक्ट करके। इसमें आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको ये Automation Workflow बनाना है जो मैं आपको सिखाने जा रहा हूं। फिर जब भी आप कोई Google Form क्रिएट करेंगे तो Automatically क्या होगा, सामने वाले पर्सन को एक WhatsApp मैसेज चले जाएगा। इसमें मेरी ट्रिगर एप्लीकेशन है Google Forms और मेरी एक्शन एप्लीकेशन है WhatsApp Cloud API, जिसकी मदद से मैं एक WhatsApp मैसेज भेजूंगा। तो आप कैसे बना सकते हो इस पूरे Automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं Google Forms और WhatsApp को, इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूं अपनी स्क्रीन पे। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा Automation बनाना सिखाऊंगा कि जैसे आप कोई Google Form क्रिएट करेंगे और कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करेगा तो Automatically सेम पर्सन को एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाएगा। अब इस चीज का इस्तेमाल आप कई वे में कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूं। मान लीजिए कि मैंने एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया है, उस इवेंट के लिए मैंने यहाँ पे Google Form बना के रखा है। अब कोई भी पर्सन इस फॉर्म को फिल करेगा और रजिस्टर होगा मेरे इवेंट के लिए, तो उस पर्सन को मैं एक WhatsApp मैसेज भेजना चाहता हूं ताकि मैं उनके साथ इवेंट की सारी डिटेल्स शेयर कर पाऊं। अब इस प्रोसेस को मैं मैनुअली करने बैठूंगा तो इसमें मेरा कितना टाइम वेस्ट होगा ये तो आप सोच ही सकते हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक Automation बनाया है कि Google Form पे कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करेगा, रजिस्टर होगा मेरे इवेंट के लिए, तो Automatically उनको एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाएगा। और ये प्रोसेस ऑटोमेट करने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है Pabbly का, जो कि एक अमेजिंग Automation सॉफ्टवेयर है। तो अगर आप एक नई यूजर है तो जाइएगा साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे Automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली आपको क्लिक करना है साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये 5 मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक कर देंगे हम एक्सेस नाउ पे। अब जैसे आप एक्सेस नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। अब इसके डैशबोर्ड पे आने के बाद आपको क्या करना है, आपको एक नया वर्कफ्लो यहाँ पे सेटअप करना है, एक Automation Workflow हमको यहाँ पे सेटअप करना है। तो क्लिक करना आपको इस ब्लू बटन पे क्रिएट वर्कफ्लो पे, और जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे इसके बाद एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा, तो आपको इस वर्कफ्लो को यहाँ पे एक नाम दे देना है। तो मान लीजिए मैं इसको नाम देता हूँ Google Forms to WhatsApp Cloud API। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिस पर आप ये वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं, फिर क्लिक कर देना आपको क्रिएट पे।
अब जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस और दो नए शब्द आपको यहाँ पे दिखेंगे जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। अब मैं आपको बताता हूँ ये ट्रिगर और एक्शन होते क्या हैं। बेसिकली जो पूरा Automation हम बना रहे हैं, Automation मतलब हम क्या कर रहे हैं, हम दो एप्लीकेशंस को यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं। दो एप्लीकेशंस कौन-कौन सी हैं, Google Forms है और WhatsApp Cloud API है। अब ये जो दोनों एप्लीकेशंस हैं ये दोनों कनेक्ट होंगी इन दोनों बेसिक प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पे। जो पूरा Automation, जो पूरा वर्कफ्लो हम यहाँ पे सेटअप कर रहे हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है, मतलब ट्रिगर एप्लीकेशन बोलती है कि व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो तो एक्शन एप्लीकेशन बोल देती है कि डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। नहीं समझ आया तो मैं आपको फिर से बताता हूं। अब मैं आपको दो एप्लीकेशंस का एग्जांपल लेके दिखाता हूं। अब मान लीजिए कि आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन है Google Forms, जो फॉर्म आपने क्रिएट किया है। Google Form पे व्हेन दिस हैपन्स मतलब क्या हो रहा है, नया फॉर्म सबमिशन हमको रिसीव हो रहा है। तो क्या होगा, Automatically एक्शन एप्लीकेशन क्या करेगी, एक्शन एप्लीकेशन मतलब WhatsApp Cloud API सेंड कर देगी एक WhatsApp मैसेज, वो भी सेम पर्सन को। तो ये होते हैं ट्रिगर्स एंड एक्शंस। तो सबसे पहले चूज करते हैं हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जो कि होने वाली है Google Forms, क्योंकि ट्रिगर एप्लीकेशन मेरी Google Form होगी, ट्रिगर इवेंट मेरा होगा न्यू रिस्पॉन्स रिसीव्ड। इसका मतलब Google Form पे जो फॉर्म आपने क्रिएट किया है, जैसे ही इसमें नया रिस्पॉन्स आएगा वर्कफ्लो हमारा ट्रिगर होगा और एक्शन एप्लीकेशन मतलब WhatsApp Cloud API क्या करेगा, Automatically एक WhatsApp मैसेज भेज देगा, वो भी सेम पर्सन को जिनने आपका फॉर्म फिल किया था। तो एक्शन इवेंट हमारा होगा सेंड टेम्पलेट मैसेज। अब देखिए Google Forms और WhatsApp Cloud API दोनों के बीच में दूर दूर तक कोई भी कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का और इसलिए हम ये Automation हम यहाँ पे बना रहे हैं। तो सबसे पहले Google Forms को मैं कुछ इस तरीके से कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से कि जो भी फॉर्म सबमिशन का रिस्पॉन्स है वो Automatically यहाँ पे कैप्चर हो जाएगा और उसमें हमारी मदद करेगा ये वेबहुक यूआरएल। इसका काम होता है दो एप्लीकेशंस को कनेक्ट करना, ये एज अ ब्रिज की तरह एक्ट करता है। तो Google Forms का पूरा डेटा Pabbly Connect के पास लाने के लिए ये एज अ ब्रिज की तरह एक्ट करेगा और डेटा लेके आएगा Pabbly Connect के पास, ताकि हम आगे वो डेटा प्रोसेस कर पाएं और WhatsApp मैसेज भेज पाएं, वो भी सेम पर्सन को। अब देखिए मैं आपको एक और चीज बताता हूं, जो Google Forms होते हैं इनका नेटिव इंटीग्रेशन होता है गूगल शीट से। इसका मतलब Google Form पे जब भी कोई आपको नया रिस्पॉन्स आएगा तो वो Automatically जाके स्टोर हो जाते हैं गूगल शीट्स में। वो आपको कैसे करना है, आपको क्या करना है, आपको रिस्पॉन्सेस के बटन पे क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा लिंक टू शीट्स का। क्लिक करना आपको लिंक टू शीट्स पे और एक नई स्प्रेडशीट आपको यहाँ पे क्रिएट करनी है। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे एक नई गूगल शीट में और Automatically आप देखेंगे एक नई गूगल शीट, वो भी नेम और कॉलम्स के साथ यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगी। और यहाँ पे वही कॉलम्स आएंगे जो क्वेश्चंस आपने रखे थे अपने Google Forms में। आप देख सकते हैं जो भी मैंने क्वेश्चंस रखे थे अपने Google Form में, first name, last name, email, contact number, यही एज अ कॉलम जाके ऐड हो चुके हैं मेरी गूगल शीट में। अब जब भी आपको Google Form पे कोई नया फॉर्म सबमिशन रिसीव होगा तो Automatically क्या होगा, उसकी डिटेल्स यहाँ पे आके रिकॉर्ड हो जाएंगी और सारी डिटेल्स आप कैप्चर कर सकते हैं अपनी गूगल शीट पे।
तो देखिए मैं आपको ये करके दिखाता हूँ। चलते हैं हमारे Google Form पे और इस फॉर्म को यहाँ पे मैं करता हूँ फिल कुछ डमी डिटेल्स के साथ। मान लीजिए पर्सन का फर्स्ट नेम है डेमो, यह रेस्टोरेंट का नेम डेमो, लास्ट नेम है उनका टेस्ट, ईमेल आईडी है demo at the rate Pabblytuts dot com. ये एक डमी कॉन्टैक्ट नंबर और डमी कॉन्टैक्ट आईडी मैंने यहाँ पे कर दी है प्रोवाइड। इसके बाद आता है उनका कॉन्टैक्ट नंबर, तो एक डमी कॉन्टैक्ट नंबर भी कंट्री कोड के साथ यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ। तो देखिए ये है कॉन्टैक्ट नंबर उस पर्सन का जो इवेंट में रजिस्टर कर रहा है। आप मान लीजिए एग्जांपल के लिए कि as a customer, as a registrant यहाँ पे मैं रजिस्टर हो रहा हूँ उस इवेंट के लिए, मैंने Google Form देखा है और इस Google Form को यहाँ पे मैं फिल कर रहा हूँ। अब देखिए जैसे मैंने यहाँ पे सबमिट पे क्लिक किया और इस फॉर्म को फिल किया है तो Automatically इसका जो रिस्पॉन्स है वो गूगल शीट में आके ऐड हो चुका होगा। आप देख सकते हैं पूरा रिस्पॉन्स यहाँ पे आ चुका है। टाइम स्टैम्प का एक और कॉलम यहाँ पे ऐड हुआ है जो कि डेट एंड टाइम रिकॉर्ड करता है फॉर्म सबमिशन की, और बाकी पूरी डिटेल्स भी यहाँ पे आ चुकी हैं। इसका मतलब जो Google Form है वो गूगल शीट से कनेक्ट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस गूगल शीट को कनेक्ट कर देंगे Pabbly Connect से वेबहुक यूआरएल की मदद से। मतलब ये जो वेबहुक यूआरएल है इसका यूज हम इस गूगल शीट में करेंगे। कैसे करेंगे, आपको ऊपर यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा एक्सटेंशंस का, क्लिक करना आपको एक्सटेंशंस पे, फिर आपको जाना है एडॉन्स पे, क्लिक करना आपको गेट एडॉन्स पे। इसके बाद आपके सामने यहाँ पे ओपन होगा गूगल वर्क स्पेस मार्केट प्लेस। इसकी सर्च बार में आपको यहाँ पे सर्च करना है Pabbly Connect वेबहुक्स। अब देखिए Pabbly Connect वेबहुक्स आपको अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है, तभी ये गूगल शीट आप कनेक्ट कर पाएंगे Pabbly Connect से। इंस्टॉल करने के बाद आपको ये बॉक्स करना है बंद, अपनी स्प्रेडशीट को करना आपको एक बार रिफ्रेश, और जैसे ही रिफ्रेश कर लेंगे और क्लिक करेंगे आप एक्सटेंशंस पे तो Pabbly Connect वेबहुक्स आपको बॉटम पे शो होने लगेगा। फिर क्लिक करना आपको इसके इनिशियल सेटअप पे। जैसे आप इसके इनिशियल सेटअप पे क्लिक करेंगे तो एक नया बॉक्स आपके सामने यहाँ पे ओपन होगा। ये आपसे पूछेगा वेबहुक यूआरएल और ट्रिगर कॉलम। तो Pabbly Connect पे जो यूआरएल हमको मिला ये सेम यूआरएल कॉपी करके हमको पेस्ट करना है हमारी स्प्रेडशीट में, ताकि जो भी इस गूगल शीट का डेटा है वो Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर ले। और ट्रिगर कॉलम होता है हमारी स्प्रेडशीट का लास्ट अपडेटेड कॉलम, वो कॉलम जहां पे आपने आखिरी बार कोई डेटा फिल किया था। तो देखिए जो मेरा ट्रिगर कॉलम है वो है कॉलम ई। कॉलम ई के बाद कोई भी कॉलम में मैंने कोई डेटा एंटर नहीं किया है तो मेरा ट्रिगर कॉलम होगा कॉलम ई। अब देखिए जैसे मैं सेंड टेस्ट पे क्लिक करूंगा तो कॉलम ई तक का पूरा डेटा ये फर्स्ट रो का Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। और देखिए यहाँ पे लिखा है test data send successfully. Click करना आपको सबमिट पे, और जो सेटअप है इसको मैंने यहाँ पे कॉन्फ़िगर्ड कर दिया सक्सेसफुली। अभी बॉक्स आपको करना है बंद। इसके बाद आपको लेकिन एक स्टेप और करनी है, आपको वापस एक्सटेंशन पे क्लिक करना है, वापस Pabbly Connect वेबहुक्स पे जाना है और सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन आपको जरूर टिक करना है। सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन इसलिए जरूरी होता है क्योंकि जब भी आप अपनी स्प्रेडशीट में कोई नई रो में डेटा ऐड करेंगे तो Automatically वो डेटा Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। नई रो में डेटा कब आएगा? जब Google Form पे कोई नया फॉर्म सबमिशन आपको रिसीव होगा। इसलिए सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन आपको जरूर टिक करना है। अब देखिए यहाँ पे हमको वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है, आप देख सकते हैं जो भी इस गूगल शीट की फर्स्ट रो का डेटा था वो Pabbly Connect के पास आ चुका है। ट्रिगर कॉलम था हमारा कॉलम ई, ये था टाइम स्टैम्प वाली फील्ड, स्प्रेडशीट का नेम था ये, शीट का नेम था फॉर्म रिस्पॉन्सेज वन, और ये था उस पर्सन का नेम जिन्होंने फॉर्म फिल किया था। फर्स्ट नेम था डेमो, लास्ट नेम था टेस्ट, ये थी उनकी मेल आईडी और ये था उनका कॉन्टैक्ट नंबर।
इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो सही से काम कर रहा है। हमने Google Forms को कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब सेम रेस्टोरेंट को हम एक WhatsApp मैसेज भेजेंगे Cloud API की मदद से। तो जो WhatsApp Cloud API का अकाउंट है ये अब मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। और देखिए कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे। अब ये आपसे पूछेगा टोकन, फोन नंबर आईडी और बिजनेस अकाउंट आईडी। अब देखिए अगर आपका Cloud API का अकाउंट ऑलरेडी पहले से सेटअप है तो आप टोकन, फोन नंबर आईडी और बिजनेस अकाउंट आईडी वहां से फिल कर सकते हैं। तो देखिए जो मेरा अकाउंट है वो मैंने पहले ही सेटअप करके रखा है, आप देख सकते हैं ये मेरा Cloud API का अकाउंट। इसी की मदद से मैं एक WhatsApp मैसेज भेजूंगा। तो देखिए ये है मेरा एक्सेस टोकन, ये हमको कॉपी करना है, ये हमारी फोन नंबर आईडी और ये है WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी। ये तीनों चीजें कॉपी करके आपको पेस्ट करना है यहाँ पे। तो जो आपका Cloud API का अकाउंट है वो कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब जो मेरा अकाउंट है वो पहले मैं कनेक्ट कर चुका हूं, तो मैं क्लिक करूंगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे, क्लिक करूंगा मैं सेव पे। तो देखिए जो मेरा Cloud API का अकाउंट है वो कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अकाउंट कनेक्ट होने के बाद आपको चूज करनी है अपनी टेम्पलेट। तो देखिए जो मेरी टेम्पलेट का नेम है उसका नाम है न्यू रजिस्ट्रेशन। टेम्पलेट होती है प्री रिटर्न मैसेज जो मैंने पहले ही टाइप करके रखी है अपने Cloud API के अकाउंट पे। इनको कस्टमाइज करके हम हमारे पर्सन्स को, हमारे रजिस्ट्रेंट्स को एक WhatsApp मैसेज यहाँ पे भेजेंगे। अब देखिए टेम्पलेट आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं, इसके लिए आपको जाना पड़ेगा अपने Cloud API के अकाउंट पे और इस हाइपरलिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे WhatsApp मैनेजर के अकाउंट पे। यहाँ से आप एक नई टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं इसका अलग से मैंने एक वीडियो बना के रखा है जहाँ पे आप सीख सकते हैं Cloud API पे अपनी नई टेम्पलेट क्रिएट करना। किसी भी प्रकार की आप एक टेम्पलेट यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं और WhatsApp मैसेज भेज सकते हैं किसी भी पर्सन को। अब देखिए जो मैंने टेम्पलेट क्रिएट करी है न्यू रजिस्ट्रेशन, ये टेम्पलेट मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो देखिए इस टाइप की मैंने टेम्पलेट बनाई है। हेलो के बाद मैंने यहाँ पे एक नंबर ऐड किया है और इस नंबर को हम कहते हैं वेरिएबल। और ये जो वेरिएबल्स होते हैं इनकी वैल्यू हमेशा चेंज होती रहती है जब जब हमारा वर्कफ्लो यहाँ पे ट्रिगर होगा। ये डायनेमिक वैल्यूज होती हैं, स्टैटिक नहीं होती हैं, इसलिए हेलो के बाद मैंने ऐड किया है एक वेरिएबल ताकि जो भी मेरे कस्टमर का नेम है, रजिस्ट्रेंट का नेम है, वो यहाँ पे ऐड हो और उनको एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो, वो भी इस इमेज के साथ। और जो इवेंट की डेट और टाइम है वो फिक्स है, क्योंकि इवेंट हमने रखा है फर्स्ट मई 2024 को और इवेंट का जो टाइम है वो मैंने रखा है एट पी एम। अगर आप इसको भी चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे भी वेरिएबल ऐड कर सकते हैं, पर क्योंकि एक वन टाइम इवेंट है इसलिए डेट और टाइम मैंने यहाँ पे फिक्स रखे हैं। अब चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए टेम्पलेट मैंने यहाँ पे चूज कर लिया है। लैंग्वेज कोड और टेम्पलेट आईडी भी हमारे सिस्टम ने Automatically यहाँ पे डिटेक्ट कर लिया है। अब देखिए जैसे मैं रिफ्रेश फील्ड्स पे क्लिक करूंगा तो जो भी वेरिएबल्स मैंने ऐड किए थे अपने टेम्पलेट में, ये वेरिएबल्स भी Pabbly Connect के पास आ जाएंगे। आप देख सकते हैं ये वेरिएबल्स यहाँ पे आ चुके हैं। अब सबसे पहले हमको फिल करना है recipient मोबाइल नंबर, मतलब उस पर्सन का कॉन्टैक्ट नंबर जिनको हम WhatsApp मैसेज भेजने वाले हैं। तो जैसा कि आपको याद होगा Google Form पे जो मैंने फॉर्म क्रिएट किया था उसका जो रिस्पॉन्स हमारे पास कैप्चर हुआ था प्रीवियस स्टेप में, उसमें हमारे पास रजिस्ट्रेंट का नंबर भी था। तो वही नंबर मैं यहाँ पे मैप करूंगा। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको पहले ही मिल चुका है हमारे ट्रिगर एप्लीकेशन से, उसी का यूज हम यहाँ पे करेंगे। कैसे करेंगे, जैसे आप इस फील्ड पे क्लिक करेंगे तो Google Form जो कि आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, आपकी प्रीवियस स्टेप थी, वो आपको दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था वो पूरा आपको दिख रहा होगा।
तो ये था रेसिपेंट मोबाइल नंबर, इसको मैंने यहाँ पे मैप कर दिया कुछ इस तरीके से। अब देखिए जो भी मोबाइल नंबर आप मैप करेंगे उस पर आपको कंट्री कोड तो जरूर लगाना है, पर प्लस साइन का यूज आपको नहीं करना है, इसलिए जो नंबर है वो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। इसके बाद आता है हेडर इमेज यूआरएल। अब जो टेम्पलेट मैंने क्रिएट करी थी उसमें मैंने एक इमेज ऐड करी थी, इस इमेज का जो यूआरएल है वो यूआरएल हमको यहाँ पे फिल करना है। तो देखिए ये था हमारी इमेज का यूआरएल, इसको भी यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। इसको मैंने यहाँ पे मैप नहीं करा है क्योंकि जो इमेज है वो एक ही इमेज में भेजना चाहता हूँ, इसलिए जो यूआरएल है उसको मैंने यहाँ पे फिल किया मैनुअली। इसके बाद आता है बॉडी फील्ड वन, मतलब जो वेरिएबल आपने ऐड किया था उसकी वैल्यू आपको यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। तो वापस यूज करेंगे मैपिंग का, Google Form का रिस्पॉन्स हम ओपन करेंगे और ये था पर्सन का फुल नेम डेमो टेस्ट, इसको मैंने यहाँ पे मैप कर दिया। आप देखिए मैसेज किस टाइप का जाएगा, ढाई डेमो टेस्ट करके एक मैसेज जाएगा हमारे सेम रजिस्ट्रेंट को, और जब जब हमारा Automation Workflow रन करेगा तब तब इनका नेम यहाँ पे चेंज होता रहेगा। मैं आपको समझाता हूँ। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप होती है। यहाँ पे मैंने मैपिंग का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि जो भी डेटा मैप करते हैं डेटा Automatically नए डेटा से चेंज हो जाता है। इसका मतलब Google Form पे जैसे कोई नया फॉर्म सबमिशन आपको रिसीव होगा, कोई नया रजिस्ट्रेंट आपको मिलेगा, तो Automatically जो नए रजिस्ट्रेंट का कॉन्टैक्ट नंबर है वो यहाँ पे आके अपडेट हो जाएगा, जो उनका नेम है वो यहाँ पे आके अपडेट हो जाएगा और Automatically उनको एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाएगा WhatsApp Cloud API की मदद से। इसलिए मैपिंग करना होती है जरूरी प्रोसेस। अब देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, Automatically सेम पर्सन को एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाएगा। और देखिए हमको यहाँ पे एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है, मतलब सेम पर्सन को एक WhatsApp मैसेज जा चुका है। तो, तो चेक करते हैं हम सेम पर्सन का WhatsApp अकाउंट और देखिए हमको यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है, एक मैसेज आ चुका है। इसको हम करते हैं ओपन, तो देखिए सेम इमेज के साथ हमको एक WhatsApp मैसेज यहाँ पे रिसीव हो चुका है। Hello demo test, we are thrilled to inform you that your registration for visionary nexus has been successfully proceed, और यह है इवेंट की date and time, best regards future craft events. आप देख सकते हैं अब जैसे कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करेगा तो Automatically उनको एक ऐसा WhatsApp मैसेज यहाँ पे रिसीव होगा। इसका मतलब जो Automation हमने सेटअप किया Pabbly Connect में इन दोनों के बीच में, वो बिल्कुल सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में मैंने पूरा वर्कफ्लो यहाँ पे बनाया जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। तो आइए चेक करते हैं इस Automation को हम रियल टाइम में। वापस चलते हैं हमारे फॉर्म पे, फिर से इस फॉर्म को यहाँ पे मैं फिल करता हूँ, इस बार कुछ डिफरेंट डिटेल्स के साथ। मान लीजिए पर्सन का जो फर्स्ट नेम है वो है एडमिन, लास्ट नेम है यूजर, और एक मेल आईडी भी हम यहाँ पे प्रोवाइड कर देते हैं। तो देखिए ये है उनकी mail ID admin at the rate pablitudes dot com और एक डमी कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे मैं प्रोवाइड कर देता हूँ। तो देखिए डमी कॉन्टैक्ट नंबर भी मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया। अब देखिए जैसे मैं सबमिट पे क्लिक करूंगा इंस्टेंटली जो मेरा वर्कफ्लो है वो ट्रिगर होगा और क्या होगा, एक WhatsApp मैसेज चले जाएगा, वो भी सेम पर्सन को जिस पर्सन ने इस फॉर्म को यहाँ पे फिल किया है।
तो चेक करते हैं WhatsApp अकाउंट और देखिए हेलो एडमिन यूजर के नाम से हमको फिर से एक मैसेज यहाँ पे रिसीव हुआ है। ये इवेंट डेट और टाइम, नेम यहाँ पे चेंज हो चुका है। आप देख सकते हैं पहले नेम डेमो टेस्ट था और अब यहाँ पे नेम चेंज हो चुका है, क्योंकि मैंने एक ही डमी नंबर वहाँ पे ऐड किया था तो वही मैसेज मुझे यहाँ पे रिसीव हो रहा है। पर जब आप रियल टाइम में इसको रन करेंगे तो जो भी पर्सन फॉर्म को फिल करेगा उसी पर्सन को एक WhatsApp message Automatically रिसीव हो जाएगा, जैसे कोई भी पर्सन उस फॉर्म को फिल करेगा। जो ऑटोमेशन हमने बनाया वो बिल्कुल सही से काम कर रहा है। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर जब भी आप कोई Google Form क्रिएट करेंगे तो Automatically आप सेम पर्सन को एक WhatsApp मैसेज भी भेज सकते हैं इस वर्कफ्लो का यूज करके। तो मैं आशा करता हूं कि वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। तो ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे चैनल को Pabbly Hindi को। So thank you for watching this video. सिर्फ यही नहीं दोस्तों, आप और भी एप्लीकेशंस को कनेक्ट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और अपना मनपसंद integration बना सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरीज है, कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot pabbly dot com पर, आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you for watching this video.